उत्तर पूर्व दिशा में प्रवेश द्वार के उपाय, विस्तरित जानकारी उत्तर पूर्व दिशा को वास्तु शास्त्र में बहुत शुब माना जाता है इसे इशान कोण भी कहा जाता है ये दिशा देवताओं का निवास स्थान मानी जाती है और यहां प्रवेश द्वार होने से घर में सकारात्मक उर्जा का प्रवा बढ़ता है हाला कि यदि कुछ वास्तु दोश हैं तो उन्हें ठीक करने के लिए कुछ उपाय किये जा सकते हैं उत्तर पूर्व दिशा में प्रवेश द्वार होने के फाइदे धन और समरिध्धी इस दिशा में प्रवेश द्वार होने से घर में धन और समरिध्धी आती है ये दिशा स्वास्ते के लिए भी बहुत अच्छी मानी जाती है आध्यात्मिक विकास इस दिशा में प्रवेश द्वार होने से आध्यात्मिक विकास होता है सकारात्मक उर्जा ये दिशा सकारात्मक उर्जा से भरपूर होती है उत्तर पूर्व दिशा में प्रवेश द्वार के उपाए यदि आपका प्रवेश द्वार उत्तर पूर्व दिशा में है और आप कुछ वास्तु दोशों को महसूस कर रहे हैं तो आप निमनलिके तुपाए कर सकते हैं दर्वाजे का रंग दर्वाजे का रंग हलका होना चाहिए जैसे कि सफेद, हरा या पीला दर्वाजे का आकार, दर्वाजा बड़ा और चोड़ा होना चाहिए दर्वाजे की सामगवी, दर्वाजा लकडी का होना चाहिए दर्वाजे की दिशा, दर्वाजा अंदर की और खुलना चाहिए दर्वाजे पर ताबीज, दर्वाजे पर स्वास्तिक या ओम का चिन लगा सकते हैं तुलसी का पोधा, दर्वाजे के पास तुलसी का पोधा लगा सकते हैं गनेश जी की मूर्ती, दर्वाजे के पास गनेश जी की मूर्ती रख सकते हैं दीपक जलाना, रोजाना शाम को दीपक जला सकते हैं, मंत्र का जाप, नियमित रूप से मंत्र का जाप कर सकते हैं, अन्य महत्वपूर्ण बाते, उत्तर पूर्व कोन साफ सुत्रा रखें, इसकोने को हमेशा साफ सुत्रा रखें, भारी सामान न रखें, इसकोने में भारी स आपके पास कोई और प्रश्न है? यदि आपके पास उत्तर पूर्व दिशा में प्रवेश द्वार या अन्य वास्तु सम्बंदित कोई अन्य प्रश्न है? तो बेझी जुक पूछें. मुझे उम्मीद है कि यह जानकारी आपके लिए उप्योगी होगी. कर दो पर जो झालाए है